जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। यहां पर आप Notification देख सकते हैं, मेट्रो रेलवे मेट्रो रेल भवन की तरफ से एक नया Notification जारी किया गया इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। और ये जो Notification जारी किया गया है कोलकाता की तरफ से, मेट्रो रेल कोलकाता की तरफ से, ये आपको Notification देखने को मिल रहा है। Notification का डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं, सात दो दो हज़ार तेईस को ये Notification जारी किया गया, जो कि इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे केवल मैट्रिकुलेशन अर्थात दसवीं पास प्लस जो छात्र ITI कंप्लीट किए एनसीवीटी से, वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो कि ये वैकेंसी जो निकल के आ रही है अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत निकल के आ रही है, तो अप्रेंटिसशिप रूल के अंतर्गत आपको इसमें आपको सैलरी अर्थात जो वितिका दी जाती है आपको ट्रेनिंग के तौर पे, वो भी आपको दिया जाएगा, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। और ये जो वैकेंसी होने वाली है 2023 से 24 के अंतर्गत होने वाली है, जिसमें आपको एक साल का ट्रेनिंग भी दिया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर सीट और साथ में यहाँ पर ट्रेड भी देखने को मिल जाते हैं, किन किन ट्रेडों के लिए भर्ती निकाली गई है। तो यहाँ पर आप ट्रेड के यहाँ पर कॉलम में देखिए, आपको फिटर ट्रेड, इलेक्ट्रीशियन, मशीनिस्ट और वेल्डर यहाँ पर ट्रेड देखने को मिल जाती है, जिसमें फिटर के लिए इक्यासी टोटल सीट खाली है, इलेक्ट्रीशियन के लिए छब्बीस सीट खाली है और मशीनिस्ट के लिए यहाँ पर नौ सीट खाली है, वेल्डर के लिए यहाँ पर नौ सीट खाली है। टोटल यहाँ पर काउंट करेंगे तो एक सौ पच्चीस आपको टोटल यहाँ पर सीट देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वीडियो को स्टॉप कीजिए और जो भी आपका कैटेगरी है, चाहे आप जनरल के अंतर्गत आ रहे हैं या एससी के अंतर्गत या एसटी के अंतर्गत या ओबीसी के अंतर्गत या पीएच कैंडिडेट हैं या एक्स सर्विस मैन है, तो अपने यहाँ पर कॉलम में देख लीजिए किस ट्रेड के लिए यहाँ पर कितनी सीट खाली है कैटेगरी वाइज। इसके बाद साथियों आपको नीचे आ जाना है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ अदर भी जानकारी देखने को मिल जाएगी। जो छात्र एक्स सर्विसमैन के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर अदर छूट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया, लेकिन यहाँ पर डिटेल में इन्होंने जानकारी दे रखी है कि मैट्रिकुलेशन अर्थात टेन प्लस टू जो छात्र हैं वो लोग अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें दसवीं में कम से कम आपका जो परसेंटेज होना चाहिए कम से कम पचास परसेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो परसेंटेज देखने को मिल रहा है, यहाँ पर देखिए पचास परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो आपका दसवीं में पचास परसेंट होना चाहिए और ITI आपका कंप्लीट होना चाहिए और ITI में कोई भी परसेंटेज की बात नहीं की गई, इसको ध्यान रखिएगा। तो एनसीवीटी से आपका ITI कंप्लीट होना चाहिए। और यहाँ पर विदाउट एनसीवीटी आप अप्लाई करते हैं तो आपका ये अप्लाई नहीं होगा, जो कि यहाँ पर नीचे साफ तौर पे लिखा भी गया है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको एज के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है, कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे उनका मिनिमम एज पंद्रह ईयर है और मैक्सिमम जो एज रखा गया वो चौबीस है। लेकिन जो आपका उम्र काउंट किया जाएगा वो एक एक दो हज़ार तेईस से अर्थात एक फरवरी दो हज़ार तेईस से आपका उम्र काउंट किया जाएगा, जिसमें जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं कैटेगरी के, उनको पाँच साल की छूट है और जो छात्र यहाँ पर ओबीसी के अंतर्गत आते उनके लिए तीन साल की छूट है और जो छात्र यहाँ पर यहाँ पर अदर अंत के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि यहाँ पर फिजिकली के अंतर्गत आते हैं, उनके लिए यहाँ पर अलग यहाँ पर रिसिवर दिया गया, जैसे कि जनरल के अंतर्गत आते हैं तो एस एस टी के अंतर्गत आते हैं और उनके लिए अलग अलग यहाँ पर छूट दिखाई गई है। तो अपनी कैटेगरी वाइज यहाँ पर देख लीजिएगा। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए, इसके बाद यहाँ पर आपको ट्रेनिंग के बारे में बताया गया कि ट्रेनिंग आपका कहाँ पर चलने वाला है। तो ट्रेनिंग जो आपका चलने वाला है कोलकाता, यहाँ पर लोकेशन दिया गया, जिसमें जो स्टिपेंड दिया जाएगा, जो वितिका दिया जाएगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो इसका रूल है उसी के अंतर्गत आपको दिया जाएगा। और फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है तो ध्यान से देख लीजिएगा। How to apply में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि before apply candidate must register their और names at apprenticeship dot O R G की जो ऑफिशियल वेबसाइट है apprenticeship India dot O R G की, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो रजिस्ट्रेशन आप कर लीजिएगा। और यदि आपको जानकारी नहीं है कैसे मोबाइल के द्वारा रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। इसके बाद साथियों आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो छात्र यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करेंगे उनके लिए यहाँ पर सौ रुपये चार्ज भी रखा गया है। तो जो छात्र यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा ये आपका पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपको फॉर्म अप्लाई करना है और सौ रुपये इसका चार्ज भी रखा गया है। और इसका जो यहाँ पर लोकेशन रखा गया कहाँ पर आपको अप्लाई करना है, तो यहाँ पर फॉर्म में ही आपको यहाँ पर इसका देखने को मिल जाता है, Notification में ही आपको फॉर्म देखने को मिल जाता है और ऊपर आपको लोकेशन देखने को मिल जाता है। ऊपर यहाँ पर देखिए, आप इसको चाहे तो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपका दिया गया इंग्लिश तो आप इंग्लिश में ही भरिएगा। सारी चीज़ यहाँ पर दे दिए गए कैसे आपको फिलअप करना है। और जो भी यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट यहाँ पर अटैच करेंगे, ध्यान रखिएगा उसका यहाँ पर सारी चीज़ आपको प्रोसेस यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो सभी लोग ध्यान से भर लीजिएगा। और यदि आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, आपको जानकारी भी मिल जाएगी।